Hello students, welcome to my class. आप सभी का स्वागत है मेरे इस सेशन में बच्चों। आज मैं एटॉमिक स्ट्रक्चर्स के कुछ क्वेश्चंस JEE Advanced Pattern के कराऊंगा। मैंने बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करवाए थे ड्यूरिंग द लेक्चर, तो एक बार हम देख लेते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं और कैसे हम उसे अप्रोच करें। सो, बच्चों लेट्स स्टार्ट। ओके नाउ एक बार क्वेश्चन नंबर वन देखो, क्या है क्वेश्चन नंबर वन, एक बार रीड आउट करो उस क्वेश्चन को। It is given here in an atom. Question क्या है देखो तो एक बार। In an atom, an electron is moving with a speed of 600 meter per second with an accuracy of 0.05, यानी जो डेल्टा वी है वो क्या होगा, 600 into zero point zero five upon hundred, यही तो होगा। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। अपॉन यहाँ पर भी 100 लिख दो तो क्या हो जाएगा, ये पॉइंट के बाद आएगा, यानी 30 अपॉन 100, यही तो हुआ, यानी 0.3 आ गया। बहुत अच्छी बात है। Certainty with the certainty with which the position of an electron can be located, यानी सिंपल सी बात है, ढूंढने क्या बोल रहा है, डेल्टा एक्स, यही तो ढूंढने बोला बच्चा। बहुत अच्छा, याद करो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल लगाएं तो delta x into delta V is equal to क्या होगा, h upon four pi m होता है क्या, ये ग्रेटर एंड इक्वल टू का भी साइन होता है, न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं इसलिए। तो चलो जल्दी बता दो, delta x is equal to क्या होगा, is equal to h upon four pi m delta V. H की वैल्यू क्या होती है, six point six two six into ten to the power minus thirty four, ये तो हम जानते भी हैं। चलो बहुत अच्छी बात है। फोर की वैल्यू फोर ही होती है, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर होती है, एम की वैल्यू क्या होती है nine point one into ten to the power minus thirty one K G, और डेल्टा वी कितना दिया बच्चा, जीरो पॉइंट थ्री। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। क्या आप डेल्टा एक्स के लिए इसको सॉल्व कर सकते हो if you are preparing for JEE advance? तो एक चीज़ और थोड़ा सा यहाँ पे एक्यूरेसी zero point zero zero five है, मैंने जीरो पॉइंट फाइव लिखा था, जीरो पॉइंट जीरो जीरो फाइव करो, ठीक है, तो एक जीरो और आ जाएगा, याद रखना। सिक्सटी, ये जीरो और ये जीरो कैंसिल हो गया, देन ट्रिपल जीरो, एक और जीरो डाल दो तो हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री। इस चीज़ को हमेशा बच्चों याद रखना। Is it visible? Yes sir. तो ये अपन एक जीरो अपन और बढ़ा दिए तो क्या हो जाएगा, six upon thirty upon three upon thousand, that is thirty, zero cancel, that mean to say zero point zero three metre per second. कोई दिक्कत? ये पूरी वैल्यू पुट कर लिया और यहाँ पे हमने क्या किया, जीरो पॉइंट जीरो थ्री लिख दिया। क्या कोई दिक्कत वाली बात है? नहीं। चारा सब सॉल्व कर लोगे, you will get the answer that is equal to option number C, C का ऑप्शन हो जाएगा। क्या कोई दिक्कत वाली बात है बच्चों? नहीं। बहुत ईजी क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। Let's move to the next question. जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी तरफ हम बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है एक बार हम देखें।
बिल्कुल सर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या है? The ratio of the frequency corresponding, the ratio of the frequency corresponding to third line in the Lyman series. अच्छा, third line in the Lyman series of the hydrogen atomic spectrum to that of the first line in the Balmer series of Li two plus, यही तो पूछा है। अच्छा क्या पूछा है? Third line. अच्छा लाइमन सीरीज का थर्ड लाइन क्या होगा बताओ तो? लाइमन सीरीज का अगर फर्स्ट लाइन कोई पूछे तो बोलो तो क्या होता है? एन वन की वैल्यू क्या होगी भैया? वन, ये तो फिक्स रहती है, और एन टू की वैल्यू क्या होगी? टू, ये तो फर्स्ट लाइन हो गया। सेकेंड लाइन पूछे तो एन वन की वैल्यू वन और एन टू की वैल्यू क्या हो जाएगी? थ्री, और थर्ड लाइन पूछे तो एन वन की वैल्यू क्या हो जाएगी? वन, और एन टू की वैल्यू क्या हो जाएगी जल्दी बता दो बच्चों, फोर, यही तो होगी। आ गया, यानी जो थर्ड लाइन है उसके लिए एन वन और एन टू की वैल्यू हमें समझ में आ गई। तो अब फ्रीक्वेंसी निकालना है, फ्रीक्वेंसी का क्या रेशियो होता है, यही तो दिया हुआ है। चलो अब आपको पता है फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू क्या होता है, सी अपॉन लेमडा होता है क्या? बिल्कुल। और सबको पता है, इसको मैं लिख सकता हूँ C into one upon lambda. सबको पता है one upon lambda is equal to क्या होता है, याद करो, इक्वेशन याद है? Yes, C into R H Z square into one upon N one का square minus one upon N two का स्क्वायर, याद आ गया? Yes sir. चलो ये फ्रीक्वेंसी किसके लिए हो गई, मैंने मान लिया फ्रीक्वेंसी वन, और ये किसके लिए मैंने मान लिया, मानूंगा, तो अभी मैं पुट कर रहा हूँ mu one is equal to C into R H, hydrogen है तो जेड जेड की वैल्यू क्या होगी वन, एन वन, एन वन के जगह क्या होगा वन स्क्वायर, और एन टू के जगह क्या होगा फोर, यानी फोर का स्क्वायर। क्या कोई दिक्कत वाली बात है? नहीं। तो mu one is equal to, ये म्यू का फॉर्मूला है, mu one is equal to हम लोग क्या लिख सकते हैं, C R H is equal to mu one is equal to लिखेंगे सी आर एच, और इसको मैं सॉल्व कर दूं तो क्या होगा one minus one upon sixteen, बिल्कुल होगा क्या, बिल्कुल। तो mu one is equal to क्या हो जाएगा C into R H, R H मतलब जानते हो ना रिडबर्ग कांस्टेंट, सिक्सटीन एलसीएम ले लिया तो sixteen minus one, sixteen minus one यानी क्या हो जाएगा फिफ्टीन अपॉन सिक्सटीन हो गया ये म्यू वन। ओके, अब पूछता है म्यू टू, इस बार किसके लिए है, लिथियम के लिए है। Lithium two plus C into R H, Z square के जगह क्या लिखेंगे भैया थ्री का स्क्वायर। लिथियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, थ्री तो होता है बच्चों, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। उसके बाद एन वन, इस बार कितने कौन सा लाइन बोला, first line, first line Balmer series के लिए एन वन क्या होता है टू स्क्वायर, और एन टू क्या हो जाएगा थ्री स्क्वायर। ये तो जानते हो ना बाल्मर सीरीज के लिए N one second line, first line में एन वन की वैल्यू क्या होती है टू, और एन टू की वैल्यू क्या होगी थ्री। याद आया? या सर इतना तो याद है, इतना तो अपन कर सकते हैं। Mu two is equal to क्या होगा C into R S, three three ज़ा nine into one by four minus one upon nine. क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। Mu two is equal to क्या लिखेंगे C into R H into nine, LCM ले लिया thirty six, nine minus four upon thirty six. क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। तो इस तरफ आ जाऊँ मैं, mu two is equal to मेरा क्या आ गया C into R H into nine into five upon thirty six, यानी सॉल्व करके आ जाएगा नाइन, यानी म्यू टू आ जाएगा क्या, C into R H into that is five by four. क्या कोई दिक्कत वाली बात है? नहीं। अब इनके बीच का रेशियो ढूंढने बोला है, तो चलो mu one upon mu two कर दें, इस जगह पे कर दूं, दिख रहा है। चलो mu one upon mu two कर दो। म्यू वन के जगह क्या लिखोगे, C into R H fifteen upon sixteen, बहुत अच्छी बात है। म्यू टू के जगह क्या लिखोगे, C into R H upon five by four, बहुत अच्छा। ये और ये cancel cancel, mu one upon mu two is equal to four into fifteen upon sixteen into five, क्या होगा? बिल्कुल फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यानी थ्री बाय फोर। आ गया आंसर। क्या कोई देखो कितना अच्छे से सॉल्व कर दिया मैंने, बहुत इजी क्वेश्चन है, आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर टू का क्या आंसर होगा, डी ऑप्शन। एक बार आप चेक कर लो मैंने क्या किया। ये फॉर्मूला हमेशा याद रखना, म्यू इज इक्वल टू क्या होता है, सी अपॉन लेमडा, और one upon lambda is equal to क्या होता है, सबको पता है, one upon N one square minus one upon N two square, R H Z square, पूरा लगाएंगे। क्या कोई दिक्कत वाली बात है? नहीं। नोट डाउन कर लिए हो, अपने वीडियो को पॉज करके एक बार देख लो, ईजिली यू कैन सॉल्व। चलो मैं रब करता हूँ जल्दी से और हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं क्या है, एक बार देख ले बच्चों। बिल्कुल बिल्कुल इजी है, ज़्यादा टफ नहीं होगा। चलो क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ हम बढ़ जाते हैं। देखो क्या है, the time taken for an electron, क्या क्वेश्चन है, the time taken for an electron to complete one revolution in Bohr orbit of hydrogen atom. बहुत अच्छा, टाइम टेकन पूछा है। याद करो मैंने बताया था v is equal to क्या होता है, इस वेलोसिटी इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो टाइम इज इक्वल टू क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, यही तो होगा। या स्पीड मतलब सरकमफरेंस, मतलब टू पाई आर, और v मतलब क्या होता है, वेलोसिटी। क्या कोई दिक्कत वाली बात है? अब तुम मुझसे ज़्यादा टैलेंटेड हो। Complete one revolution in Bohr orbit, आपको पता है M V R is equal to क्या होता है, N H upon two pi होता है क्या? बिल्कुल। तो v is equal to क्या होगा, N H upon two pi M R होगा क्या? देख लो अच्छे तरीके से। बिल्कुल। अब क्या मैं इस वैल्यू को यहाँ पुट कर सकता हूँ? बिल्कुल, मैं पुट कर दिया two pi R upon N H upon two pi M R. क्या कर सकता हूँ सर जी? बिल्कुल कर सकते हैं। ये ऊपर चला गया तो ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, जल्दी बता दो, four pi square R square M upon N H होगा क्या? चेक करके देखो, ये ऊपर चला गया, टू टू ज़ा four pi square R square M. देखो क्या कोई ऑप्शन है क्या, four pi square M R square upon N H. देखो सी ऑप्शन दिख तो गया, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, बहुत इजी है, you can easily do such kind of things. क्या कोई प्रॉब्लम है? नहीं। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस देंगे, you can easily derive such kind of things if you have a command over the theory. Now I am going to rub this part. अब मैं इसको रब करता हूं बच्चों।
और आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्या गिवन है क्वेश्चन नंबर फोर में, इस चीज़ को अच्छे तरीके से आप समझ लो। क्वेश्चन क्या है एक बार पढ़ लो बच्चों। क्वेश्चन में क्या बोला है, the angular momentum of an electron. क्या है, the angular momentum of an electron in Bohr's H atom is इतना दिया हुआ है, यानी एंगुलर मोमेंटम दिया हुआ है। बिल्कुल हमें पता है एम वी आर दिया हुआ है कितना, three point zero two into ten to the power minus thirty four, यही तो है। चलो, calculate the wavelength of the spectral line emitted when the electron jump from this level to the next next lower level। यानी आपको पूछा है n की वैल्यू बताओ। चलो देखो कैसे, थोड़ा क्वेश्चन घुमा दिया है। आपको पता है M V R is equal to क्या होता है, N H upon two pi, और इस N H upon two pi मतलब ये जो वैल्यू है वो गिवन है आपकी, यानी क्या गिवन है three point zero two into ten to the power minus thirty four is equal to N H upon T pi two pi, यही तो एक्सप्रेशन है। वाह जी सर बहुत अच्छा। तो कैसे सॉल्व करेंगे, three point zero two into ten to the power minus thirty four multiply two, pi की वैल्यू क्या होती है three point one four divided by h is equal to N होगा क्या? यही तो एन ढूंढना है कि किस लेवल में है। चलो एच की वैल्यू क्या होती है जल्दी बता दो, six point six two six into ten to the power minus thirty four. क्या कोई दिक्कत वाली बात है? नहीं। चलो मैं लमसम मान लेता हूँ, ये टू टाइम्स में कटेगा, ये कट गया, ये टू टू कैंसिल, तो एन की वैल्यू ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट क्या मान लें, अगर रफ स्केच लेते हैं, राउंड अप करते हैं, तो एन की वैल्यू क्या आ गई, थ्री आ गई, क्योंकि एस्टिमेट करना आना चाहिए। चलो एन की वैल्यू थ्री आ गई, यानी किस लेवल पे है, थ्री लेवल पे। अब बोलता है calculate the wavelength of the spectral line emitted when the electron jump from this level to the next lower level, यानी जो नेक्स्ट लोअर लेवल है, यानी कहने का मतलब N1 क्या है आपका थ्री है, तो N2 क्या हो जाएगा, टू होगा नेक्स्ट लोअर लेवल। क्या आप वेवलेंथ का फॉर्मूला लगा सकते हो, वन अपॉन लेमडा वाला फॉर्मूला बच्चों? अच्छा एक चीज यहां पे समझ लेना, one upon lambda is equal to क्या होता है जल्दी बता दो बच्चों, R H Z square into one upon N one का square minus one upon N two का स्क्वायर। चलो one upon lambda is equal to R R R H की वैल्यू क्या होती है one zero nine six seven eight per centimetre. Hydrogen के लिए पूछा तो जेड की वैल्यू क्या होगी, वन का स्क्वायर, एन की वैल्यू क्या है थ्री का स्क्वायर एंड टू का स्क्वायर। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा और मॉडिफिकेशन की बात करूं, one upon lambda is equal to one zero nine, ठीक है, six seven eight and one upon nine minus one by four. क्या कोई दिक्कत वाली बात है? नहीं। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर दूं, आंसर माइनस में आ रहा है, माइनस में आ रहा है मतलब नेक्स्ट जो लोअर लेवल है उसके लिए थोड़ा सा मॉडिफाइड कर दो, यानी एक्चुअली जो मानना होता है इसको कम वाले को एन वन मानते हैं, तो लिखो ये एन वन है और ये एन टू है। याद आया, क्योंकि रिटर्न ही तो होते हैं, इसीलिए चीजों को माइनस में है तो थोड़ा समझ लो, ये एन वन है और ये एन टू है, तो इसलिए ऐसा नहीं कि भाई एन थ्री है तो नीचे आ गया, नीचे आ गया तो एन वन लो, लोएस्ट वाला ही होता है हमेशा। तो यहाँ पे थ्री स्क्वायर नहीं, यहाँ पे क्या लिखोगे टू का स्क्वायर, और यहाँ पे क्या लिखोगे थ्री का स्क्वायर। याद रखना इन चीजों को, बहुत आगे आपके काम आएगा। चलो यहाँ पे स्पेस कम है, क्या आपने ये नोट डाउन कर लिया? ये वाला नोट डाउन कर लिया। चलो मैं रब कर देता हूं इसको, और रब करने के बाद देखो बच्चा क्या होता है, मैं लिखता हूं one upon lambda is equal to one zero nine six seven eight into one upon four minus one upon nine. One upon lambda is equal to one zero nine six seven eight, then thirty six nine four nine जा nine minus four, that is one upon lambda is equal to one zero nine six seven eight into into five upon thirty six. चलो सॉल्व कर दिया तो लेमडा की वैल्यू ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपको दिख जाएगी six point five six into ten to the power minus five centimetre. बच्चों क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? तो इट्स सो सिंपल, आप इजीली इसको कर सकते हो अगर आपके पास कमांड है। आ गया समझ में कैसे एन वन और एन टू किया? यस सर, देख लो एक बार क्वेश्चन। चलो बच्चों अब मैं इसको रब करता हूं और नेक्स्ट सेक्शन की तरफ बढ़ते हैं। क्या है नेक्स्ट सेक्शन देख लो, नेक्स्ट क्वेश्चन एक बार देख लें बच्चों। यस चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखो, more than one option correct है, इसमें more than one option correct है। अब देखो ध्यान दो, identify the correct statement, the finding from the Bohr model of H atom. Okay क्या क्या है, एंगुलर मोमेंटम इज एक्सप्रेस, ये तो जानते ही एच अपॉन टू पाई होता, भी बता दिया, M V R equal to N H upon two pi. चलो फर्स्ट ऑर्बिट का रेडियस याद करो, मैंने बताया था जीरो पॉइंट फाइव टू नाइन, ये भी सही है। The energy of the nth level E N is proportional, बिल्कुल याद करो मैंने बताया था ना, E N is equal to E one into Z square upon N square, तो ये भी सही है। बहुत अच्छा, बोलता है आइडेंटिफाई नहीं, ए बी सी तीनों सही मिल गया, मल्टीपल चॉइस। चौथा, the spacing between the adjacent level increases with increasing in N. Spacing between जो होता है वो इंक्रीजेस इन एन नहीं होता। अगर मैं रेडियस के रिगार्डिंग बात करूं तो एन नहीं लिखते, उसको क्या लिखते हैं, R N is equal to R naught into N square लिखते हैं। अगर स्पेसिंग को इस टर्म्स में देखो तो यहाँ एन स्क्वायर होना चाहिए था। तो भैया ए बी सी तो सही है, लेकिन कौन सा गलत है बच्चा, ये वाला गलत है। तो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन क्या क्या है, ए बी एंड सी। क्या कंप्लीट थ्योरी, कभी कभी JEE Advanced के एग्जामिनेशन में थ्योरीज भी आ जाती है। तो देखो सिंगल ऑप्शन हमने कर लिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हम कर रहे हैं, बिल्कुल क्वेश्चंस अच्छे से पढ़ो, थ्योरी को समझो, क्वेश्चंस को सॉल्व करना बच्चों कभी भी मुश्किल नहीं होता। That's a trend, that's a technique. चलो अब मैं इसको रब करता हूं And let's move to the next question. What is the next question? क्या क्वेश्चन गिवन है इस चीज को थोड़ा सा एक बार आप समझ लो। चलो बहुत अच्छी बात है। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ हम बढ़ते हैं। अच्छा ये एंटीजर टाइप क्वेश्चन है बच्चों का, एंटीजर टाइप क्वेश्चन पढ़ो तो एक बार क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, the atomic masses of helium and neon. अच्छा बहुत अच्छी बात है, इसका मैं सॉल्यूशन लिख दूं, जो बोला मैं बिल्कुल वही लिखता हूं। एटॉमिक मासेज ऑफ हीलियम कितना दिया हुआ है भैया, चलो फोर्टी सॉरी फोर, और एटॉमिक मासेज ऑफ नियन कितना दिया हुआ बच्चा, ट्वेंटी। बहुत अच्छा। AMU respect the value of de Broglie wavelength of helium gas at minus seventy three degree Celsius is m times than that of de Broglie wavelength of neon at seven to seven degree Celsius. M कितना है, समझ में आया? चलो यानी जो इसका डी ब्रॉगली वेवलेंथ है लेमडा है वो m टाइम्स है, ठीक है, कब, जब माइनस सेवेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस है। अच्छा इसको कैल्विन में बदल देंगे तो क्या हो जाएगा, two seventy three minus seventy three यानी टू हंड्रेड कैल्विन, यानी जो टी वन मान लो इसको तो टू हंड्रेड कैल्विन है। बहुत अच्छा। अब बोलता है is m times that of de Broglie, यानी जो डी ब्रॉगली वेवलेंथ इस पे होगा उसका एम टाइम्स है। चलो बहुत अच्छा। तो अब मैं बात करूं इसका लेमडा वन मान लेता हूं और इसका लेमडा टू, तो मैं मान लिया भैया इसका x है तो इसका एम एक्स होगा, m टाइम्स मतलब तो यही होगा, एम एक्स होगा। चलो बहुत अच्छी बात है। अब कहता है यानी सिंपल सी बात है, lambda one is equal to हो जाएगा फाइव लेमडा टू। यही तो बोला है कि जो हाइड्रो हीलियम का होगा इज फाइव टाइम्स, यानी जो हीलियम का वेवलेंथ होगा वो नियन वाले के वेवलेंथ से कितना होगा, फाइव टाइम्स ज्यादा होगा, यही तो रिलेशन है। अच्छा टेम्परेचर मतलब मान लो टी टू, अच्छा और यहाँ पे फाइव टाइम्स लिखा है और क्वेश्चन में बोला एम टाइम्स, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, एम माने हैं तो हम यहाँ पे लिख देते हैं एम टाइम्स। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। फोर टाइम्स बोलता तो फोर लेमडा टू, नाइन टाइम्स बोलता तो नाइन लेमडा टू, क्या कोई दिक्कत वाली बात है? नहीं। चलो अब टी टू के बारे में सेवन टू सेवन पूछा है, सेवन टू सेवन डिग्री सेल्सियस, इसको कैल्विन में चेंज करो, क्या लिखोगे, two seventy three plus seven two seven, तो ये कितना आ जाएगा जल्दी बता दो बच्चों, ये आ जाएगा थाउजेंड कैल्विन। बहुत अच्छा, टी वन और टी टू आ गया, बहुत अच्छा। अब पूछा है कि एम क्या होगा, यानी ये एम ढूंढो, यानी लेमडा और लेमडा टू में रिलेशन पूछा है। अच्छा और दिया हुआ क्या है, कुछ भी नहीं दिया हुआ है, तो टेम्परेचर दिया हुआ है। अच्छा टेम्परेचर का रिलेशन क्या होता है, आपको पता है kinetic energy is directly proportional to temperature होता है क्या? हाँ याद करो मैंने बताया था Kinetic theory of gases, kinetic energy directly proportional to temperature. अच्छा, वेवलेंथ इज इक्वल टू क्या होता है? एच अपॉन एम वी होता है। और दूसरा रिलेशन क्या होता है? H upon root two M kinetic energy होता है क्या? अरे वाह, तो काइनेटिक एनर्जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो हम क्या लिख सकते हैं? H is equal to root two M T. अरे वाह सर, बिल्कुल हो सकता है। लो आ गया। अब मैं इस तरफ आ रहा हूं, ठीक है। तो lambda one is equal to क्या लिखोगे बच्चों? H upon root under two M. M किसका जल्दी बता दो? हीलियम का। टेम्परेचर किसका? हीलियम के केस में। चलो lambda two is equal to क्या लिखोगे? H upon root under two M किसका? नियन का। टेम्परेचर क्या होगा? टी टू। वाह, बहुत अच्छी बात है। चलो lambda one upon lambda two divide किया तो क्या हो जाएगा? H upon root under two M H E T one upon root sorry upon H upon root under two M N E T two. वाह जी वाह सर। अब बताओ लेमडा वन और लेमडा टू क्या है? फाइव टाइम्स है ना, इसको क्या लिख सकते हैं? Lambda one upon lambda two is equal to M लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं या नहीं? बिल्कुल। तो इसके जगह मैंने लिख दिया एम, मैं थोड़ा इधर आ जाता हूं। एम इज इक्वल टू, अब देखो बच्चों ये और ये कैंसिल, और ये टू और ये टू कैंसिल, ये ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा? पूरे पे root M N E T two upon M H E T one. बहुत अच्छा। M is equal to root under N E कितना होता है? मास दिया हुआ है ट्वेंटी इंटू टी टू कितना दिया हुआ है? थाउजेंड, इसका कितना है फोर और टी वन कितना है टू हंड्रेड। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? बहुत अच्छा। इसको फोर फाइव ज़ा, ओके ये फाइव ज़ा, बहुत अच्छा। M is equal to root under twenty five यानी फाइव। देखो मैंने लिख दिया था फाइव टाइम्स, लो आ गया फाइव टाइम्स। कोई प्रॉब्लम वाली बात है? अब मैं धीरे धीरे बढ़ रहा हूँ क्योंकि एक एक सॉल्यूशन मैंने सॉल्व कर दिया। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बच्चा? ये लो मैंने बबल भी कर दिया, बबल। क्या कोई दिक्कत वाली बात है? नहीं। बहुत अच्छा, वेरी वेरी गुड। क्या मैं इसको रब कर दूं बच्चों? बिल्कुल। क्वेश्चन में अटैक करना सीखो, इजीली बन जाएंगे। चलो मैंने रब कर दिया, बहुत अच्छा। चलो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर सेवन पढ़ो। Not considering the electron spin, okay electron spin consider नहीं करेंगे। The degeneracy of the second excited state of hydrogen atom is nine, while the degeneracy uh, of the second excited state of hydrogen minus. अरे वाह, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छी थ्योरी है, समझना।
आपको पता है हाइड्रोजन क्या होता है, one atomic number, one S one, यानी ये वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। अगर वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है तो आपको पता है भैया कोई स्क्रीनिंग इफेक्ट तो होगा नहीं, क्योंकि ओनली वन ही इलेक्ट्रॉन तो है। तो इस केस में कोई इंपैक्ट नहीं है स्क्रीनिंग का। स्क्रीनिंग तो जानते हो, नो स्क्रीनिंग इफेक्ट, ठीक है, कोई स्क्रीनिंग इफेक्ट तो होगा नहीं। तो जब स्क्रीनिंग इफेक्ट नहीं होगा तो जिस लेवल में जो सबसेल की एनर्जी होगी एक पर्टिकुलर लेवल पे, उसकी एनर्जी ऑलमोस्ट क्या होगी, सेम, यानी इस तरीके से होगी, one S then two S और टू पी की सेम हो जाएगी, then three S equal to three P equal to three D and so on, four S four P four D. अब बोला है कि n is equal to three, यानी ये थर्ड लेवल है, इस लेवल में इसकी डीजेनरेसी कितनी है भैया, नाइन है। अच्छा, डीजेनरेसी मतलब समझते हो, S के कितने ऑर्बिटल होते हैं, वन, P के कितने होते हैं, तीन, और D के कितने होते हैं बच्चों, पांच, एक दो तीन, एक दो तीन चार पांच। टोटल जोड़ के देखो कितना सबकी इक्वल एनर्जी है, टोटल कितने, one two three four five six seven eight nine, आ गया नाइन जो दिया हुआ है। अब मैं बात करूं H माइनस की, तो H माइनस में आपको पता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, वन एस टू, क्योंकि ये अब एक इलेक्ट्रॉन नहीं दो इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। जब दो इलेक्ट्रॉन सिस्टम होते हैं बच्चों, यानी यहां होगा impact of screening effect. Screening effect का तो इंपैक्ट होना ही होना है, यानी अब जो है हर लेवल की एनर्जी, जो सबसेल की एनर्जी है वो सेम नहीं रहेगी। यानी कैसे लिखेंगे, one S two S two P then three S then three P then then three D then so on. क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। अब अगर एक्साइटेड स्टेट में गया तो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट क्या होगा, जब वन एस का इलेक्ट्रॉन क्या हो जाए, टू एस में जाए, मानते हो? और क्वेश्चन में क्या पूछा है, सेकंड, सेकंड एक्साइटेड स्टेट कब होगा, जब वन एस का इलेक्ट्रॉन कहां जाए, टू पी में जाए, मानते हो? कभी भी वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम हो तो कोई स्क्रीनिंग इफेक्ट नहीं होगा, हर लेवल पे एनर्जी क्या हो जाएगी, इक्वल होगी। ये बहुत वीवीआई चीज है, याद रखना। तो सेकंड एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉन कहां गया, टू पी। अच्छा, टू पी में कितने ऑर्बिटल होते हैं, तीन, तो डीजेनरेसी क्या होगी, डीजेनरेसी क्या होगी, अरे सर जी बहुत अच्छा, थ्री होगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बच्चा, थ्री। बहुत अच्छा थ्योरी क्वेश्चंस है, लेकिन समझने की बात है, अगर हम इसको अच्छे से पोस्टमार्टम कर दें तो हम एक एक चीजों को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, और ये टोटली डिपेंड करता है आपके थ्योरी पे कितनी होल्ड है। चलो मैं बच्चों आई होप नोट डाउन कर लिया आपने, मैं समय ज़्यादा बर्बाद नहीं करूंगा। एंड मैं इसको रब करके आगे बढ़ जाता हूं। चलो आगे जब हम बढ़ जाते हैं तो क्वेश्चन नंबर एट में देखें क्या है। अच्छा, मैट्रिक्स मैचिंग है। मैट्रिक्स मैचिंग बहुत आसान है। फोटोन, फोटोन क्या होता है? फोटोन आपको पता है रेडिएशन है ना। चलो ये क्या होता है? एग्जिबिट, आपको पता है मैटर वेव, किसी कोई भी चीज हो दुनिया में जो होता है लाइट के साथ जो एसोसिएट पार्टिकल होता है उसको फोटोन बोलते हैं। और लाइट में डुअल नेचर होता है, यानी वो मोमेंटम भी शो करेगा और वेवलेंथ भी। तो ए का तो डी ऑप्शन हो जाएगा। अगर इलेक्ट्रॉन की बात करो सेम वही बात है, उसके पास वेव नेचर भी होगा और वेवलेंथ दोनों, मतलब मोमेंटम भी होगा वेवलेंथ होगा, यानी सेकेंड का भी डी होगा। अगर साई स्क्वायर मतलब क्या होता है याद करो, श्रोडिंगर वेव इक्वेशन क्या दिखाता है? प्रोबेबिलिटी डेंसिटी दिखाता है, बिल्कुल। और एक और चीज आपको पता है, साई की वैल्यू हमेशा क्या होती है? पॉजिटिव होती है। साई की नहीं, साई स्क्वायर की। साई की वैल्यू को ही तो नेगेटिव को पॉजिटिव करने के लिए इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस होता है, यानी इसका आंसर क्या होगा? बी एंड सी। चलो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर आपको पता है क्या दिखाता है? सेल, यानी value of four, value is four for n subshell, बिल्कुल ए ऑप्शन। दूसरा देखो ऑलवेज पॉजिटिव वैल्यू, बिल्कुल प्रिंसिपल क्वांटम नंबर का भी पॉजिटिव वैल्यू हमेशा क्या होता है? पॉजिटिव होता है। तो देखो इजी है, बिल्कुल थ्योरी पे मैंने बताया था, कोई भी नई चीज मैंने आपको इंक्लूडेशन नहीं की। चलो बच्चों मैं इसको रब करता हूं और नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सेगमेंट क्या है उसको देखो। It's very simple and you can easily solve. Now read the question. The position and energy of an electron is specified with the help of four quantum number. देखो लिखा हुआ है। The angular momentum का फॉर्मूला दिया हुआ है और स्पिन एंगुलर, याद करो मैंने भी लिखाया था स्पिन एंगुलर मोमेंटम का। The electrons having the same value of N L M L M L are said to belong the same orbital, ये तो जानते ही हो। According to the Pauli's exclusion principle, an orbital can have maximum of two electrons and these two must have the opposite spin. ये तो आप जानते ही हो कि एक अगर ऐसा होगा तो दूसरा ऐसा होगा। चलो बहुत अच्छी बात है, कुछ क्वेश्चंस कर ले, पढ़ लिया, ये दोनों याद रखना एंगुलर मोमेंटम। चलो क्वेश्चन क्या है, for an electron, for an electron having n is equal to three and L is equal to zero, the orbital angular momentum. अच्छा, ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला क्या पढ़ा था? L L plus one H upon two pi पढ़ा था। जब L ही आपका जीरो है तो पूरी वैल्यू क्या होगी? जीरो ही तो होगी भैया। तो आंसर क्या हो जाएगा? ये जीरो, सी ऑप्शन। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। This questions are so much easy if you have a command over the theory. बिल्कुल हर हर पैटर्न के क्वेश्चन मैंने डाल दिए हैं। श्रोडिंगर वेव इक्वेशन के क्वेश्चन मैंने क्लास टाइम में आप लोगों को करा चुका हूं। Question number two, the maximum number of electron having n plus L five. कौन कौन से ऑर्बिटल्स होंगे इसमें बताओ तो? एन प्लस एल, जिसकी पहले सबसेल ढूंढ लो, फाइव।
आपको पता है अगर मैं थ्री डी की बात करूं हो जाएगा, फोर पी की बात करूं देखो होता है क्या, बिल्कुल। अगर मैं फाइव एस की बात करूं तब भी होता है। देखो थ्री डी के लिए एन प्लस एल की वैल्यू याद आया, थ्री प्लस टू फाइव, कुछ कमांड होना चाहिए, कॉन्फिडेंट होना चाहिए। फोर पी के लिए एन प्लस एल की वैल्यू क्या होती है, फोर प्लस वन फाइव होता है क्या, बिल्कुल। एन प्लस एल की वैल्यू फाइव एस के लिए क्या होती है, फाइव प्लस जीरो फाइव होता है क्या, यानी तीन सबसेल दिखे। बहुत अच्छा। तो क्वेश्चन में पूछता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे, वाह, डी में कितने ऑर्बिटल्स होते हैं, पांच, तो कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दस। पी में कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं मैक्सिमम, छह, और एस में कितने होते हैं, दो। तो काउंट करो तो सिक्स टेन प्लस सिक्स कितना होता है, सिक्सटीन, एंड सिक्सटीन प्लस टू कितना होता है बच्चों, एटीन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं, बिल्कुल थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है, अगर कमांड है तो आप इजीली कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। चलो इसको पढ़ लो। The hydrogen like species L I two plus one electron system है, is in a spherically symmetrical state S one, बहुत अच्छा, विथ वन रेडियल नोड। अच्छा, एक रेडियल नोड है, okay. Upon absorbing light the ion undergoes transition to a state S two. अच्छा, लाइट को एब्जॉर्ब करके ये S1 से कहां चला जाता है, S2 की तरफ, बहुत अच्छी बात है। The state S2 has one radial node, okay, and its energy is equal to the ground state of the hydrogen atom, okay. The state S1 is, अच्छा पूछा है S1 में एक रेडियल नोड है। अच्छा, अगर मैं बात करूं 1s से शुरू करूं, 1s में अगर रेडियल नोड की बात करूं, आपको पता है रेडियल नोड इसमें क्या हो जाएगा, जीरो। लेकिन अगर मैं 2s की बात करूं तो 2s में रेडियल नोड क्या होता है बच्चा, n। रेडियल नोड का फॉर्मूला जानते हो ना, n minus L minus one, n कितना, two minus zero minus one यानी वन। वन एस का चेक करके देखो ना, n minus L one minus zero minus one यानी जीरो होता है। तो स्टार्टिंग मैंने वन एस से की, तो भैया टू एस में मुझे क्वेश्चन में बोला है कि वन रेडियल नोड है, तो यानी जो एस वन है वो कुछ नहीं टू एस है। अरे वाह सर, बिल्कुल। अब बोलता है the energy state of the S one in units of the hydrogen atom. अब एस वन की एनर्जी कितनी होगी, यानी टू एस है, इसमें एस वन की एनर्जी क्या होगी। चलो हमको पता है E N is equal to क्या होता है, minus E one multiply Z square upon N square. Two S है यानी एन की वैल्यू क्या है, टू है, ये तो हम जानते हैं। बहुत अच्छा, तो लगा दूं ई एन, ई वन के जगह हम लोग लगा दिया minus thirteen point six electron volt per atom, Z के जगह लिथियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है थ्री का स्क्वायर, और एन के जगह क्या लगाओगे टू का स्क्वायर। बहुत अच्छी बात है। ई ई एन लगा दिया, ई एन मतलब उसी के लिए minus thirteen point six, three three nine upon four, क्या हो सकता है क्या, बिल्कुल। चलो ये हो जाएगा डिवाइड करके कर लो, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। चलो 13.6 है। अब फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा sixteen, okay, three point four into nine, nine thirty six, nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन और थ्री क्या होता है थर्टी, थर्टी पॉइंट सिक्स के आसपास। रुको एक बार और इसको सॉल्व कर लें। क्या पूछा था, energy of the state in SI unit of the hydrogen atom ground state energy, energy of the state, हाँ बिल्कुल सही है। इसको एक बार पॉइंट में सॉल्व कर दें। जेड स्क्वायर लिथियम टू प्लस ही है ना, बिल्कुल लिथियम का क्या होता है तीन ही तो होता है, बिल्कुल सेकेंड स्टेट में है, बिल्कुल। अगर एस वन को इसने ग्राउंड स्टेट मान लिया, चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो यहीं पे इसको सॉल्व करते हैं। E one is equal to minus thirteen point six into nine divided by four, और यहाँ पे ये टेन आ गया। तो चलो अब कैसे सॉल्व कर देंगे, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ओके, एंड फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, यही तो होता है, फोर फोर ज़ा sixteen, okay, thirty four into nine, thirty four into nine वही आएगा, nine four thirty six, okay, nine three twenty seven in thirty upon ten, यानी three point zero six, three point zero six के आसपास यहाँ पे कौन है, यही है। तो ये आंसर हम लिख सकते हैं। ओवरऑल आंसर तो आया नहीं है लेकिन इसको ले सकते हैं। अब लिखो एक बार और देख लूं, energy of the state S one in units of the hydrogen atom, hydrogen atom ground state energy. एक और चीज मैं बता दूं, अगर मैं इसको ऐसा कर दूं, यस बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अगर इस फार्मूला को मैं लगाता हूं 13.6 तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आ जाएगा आपका आंसर। वैल्यू में कभी-कभी डिफरेंस हो सकता है। तो चब चलो बच्चों, समय आ चुका है आपसे विदा लेने का, कोई दिक्कत वाली बात है, time has come, time to say bye bye and thank you so much.